नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हम लोग बात कर रहे थे mppsc के बारे में, और आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने mppsc prelims 2017 का जो पहला पेपर होता है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन के नाम से जानते हैं या प्रश्न पत्र पहले के नाम से जानते हैं, उस पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। उसमें जो भी आपके क्वेश्चंस आए हुए थे उनके आंसर भी हम लोगों ने विस्तार से जाने हुए थे। और याद रखिए, mppsc से संबंधित आपकी जितनी भी क्लासें ली जा रही हैं वो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में आपको मिल जाएंगे। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे mppsc prelims 2018 का पहला पेपर। और आप सभी जानते हैं कि इसमें चार सेट होते हैं ए बी सी डी के रूप में। और याद रखिए, इसमें क्वेश्चंस सभी समान होते हैं, बस उनका क्या रहता है कि क्रम बदल जाता है। आप देखेंगे कि पहले सेट में जो पांचवें नंबर पर है या पहले नंबर पर है, वो हो सकता है कि बी सेट में आपका दसवें नंबर पर हो। इस तरह का बस क्रम बदलेगा, ठीक है। और आप सभी जानते हैं कि इसके लिए दो घंटे का समय मिलता है आपको, सौ क्वेश्चंस रहते हैं आपके सामने, दो सौ नंबर का रहता है। और आप सभी जानते हैं कि एक क्वेश्चन दो नंबर का रहता है। ये आप लोगों के लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, तो टाइम मिले, जैसे ही टाइम मिलता है आप लोग इसे पढ़ भी लिया करिएगा। फिलहाल हम लोग पहले क्वेश्चंस पर चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि मध्य प्रदेश के राज्य पक्षी का नाम क्या है। आप सभी जानते हैं कि हर राज्य में आप देखते हैं कि अपना पक्षी एक रखा गया है, राज्य पक्षी। इसका पक्षी का नाम क्या है मध्य प्रदेश के? मोर, मोरहेन, या फिर आप देखिए कि शाही बुलबुल, या पैराडाइज फ्लाई केचर, तोता। तो आप सभी जानते हैं कि शाह शाह बुलबुल या शाही बुलबुल के नाम से भी जानते हैं इसे। मध्य प्रदेश के राज्य पक्षी का नाम एक तरह से एशियाई जो शाह बुलबुल होता है ना, वही है। और ये आप देखेंगे घनों बनों और अच्छी लकड़ी के आवास में रहना पसंद करते हैं, अपना घर बनाना पसंद करते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और वैसे मध्य प्रदेश के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि मध्य प्रदेश की स्थापना कब की गई थी, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। और आप सभी जानते हैं कि आगे चल के जो छत्तीसगढ़ आजकल आप लोग देखते हैं ना, ये पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। जब तक मध्य प्रदेश छत्ती छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ था, तब तक क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश ही था। फिर आप देखेंगे कि सन 2000 में आपका छत्तीसगढ़ अलग कर दिया जाता है, उसके बाद आपका मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर आता है क्षेत्रफल में। और यहाँ अगर आप लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 230 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा राज्यसभा में 11 सीटें हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और इसकी सीमा की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि पांच राज्यों से लगती है, उत्तर प्रदेश से, राजस्थान से, गुजरात से, महाराष्ट्र से और छत्तीसगढ़ से।
अगला क्वेश्चन दूसरा हमारे सामने है। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है एनजीटी का पूर्ण रूप क्या है। एनजीटी के बारे में आप लोग सुने ना, उसी की बात कर रहा है कि एनजीटी का पूरा नाम क्या है। राष्ट्रीय जो national green tribunal, national general tribe, new general tribunal या फिर नेशनल ग्रीन ट्राइब, इन चार ऑप्शन में से एक सही होगा। तो आप सभी जानते हैं कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल होता है इसका, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और आपको हिंदी में इसका अगर बात करें तो राष्ट्रीय हरित अधिकरण के नाम से आप लोग जानते हैं। पर्यावरण संरक्षण और वनों के संरक्षण और अन्य प्राकृतिक संसाधनों से संबंधित मामलों में आप देखिए शीघ्र उनके प्रभावी निपटान के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के अंतर्गत 18 देखिए अक्टूबर में 2010 में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। तो इसे आप लोग जरूर याद रखिएगा। क्या होता है कई बार इससे क्वेश्चंस आपका पूछ लेता है। और वैसे भी आपसे बोल चुका हूं कि इस तरह के जो भी संस्थान बनाए जाते हैं, फिर चाहे आपके राष्ट्रीय स्तर के हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हो, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। हर परीक्षा में आप देखिए एक दो क्वेश्चन आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, भारत का सबसे पहला जैविक खेती पर आधारित राज्य कौन सा है? भारत का जैविक कृषि पर निर्भर भारत के पहले राज्य का नाम आपको बताना है। मध्य प्रदेश है, केरल है, सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है। तो मुझे तो लगता है कि आप सभी को मालूम होना चाहिए इसके बारे में, पता है या नहीं है? सिक्किम था इसमें, क्या था? सिक्किम। और अगर हम लोग सिक्किम के बारे में बात करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सिक्किम कब हमारा राज्य बना था, 10 अप्रैल 1975 में। और आपको एक बात और बता देता हूं, इसकी राजधानी गंगटोक है। यहाँ अगर विधानसभा सीटों की बात करें तो 32 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है। और आप देखेंगे कि इसकी सीमा नेपाल से भी लगती है, और इसकी सीमा आप देखेंगे भूटान से भी लगती है, और इसकी सीमा चाइना से भी लगती है। समझ रहे हैं, तीन देशों से इसकी सीमा लगती है। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी याद रखा करिए। और मुझे लगता है कि अगर भारत के मैप अगर आपके दिमाग में सेट है तो आप देखिए कई क्वेश्चंस आते हैं जो बहुत ही साधारण होते हैं, सरल होते हैं। और अगर आप लोगों के एक तरह से दिमाग में अगर मैप होगा ना, तो आप उनके आंसर भी आराम से दे पाएंगे। आप देखते हैं कई बार पूछ लेता है इस राज्य की सीमा कितने देशों से लगती है, या इस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है। समझ रहे हैं आप लोग? तो जब भी कहीं किसी राज्य के बारे में बात होती है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लिया करिएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चार, मेट्रोपॉलिटन शहरों में निम्नलिखित में से कौन से मुख्य प्रदूषक है, वायु प्रदूषक है? बताइए। ओ थ्री ओजोन, सी ओ एवं S O two, C O two, N O two या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाएंगे, सी ऑप्शन होगा। जो भारत का केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ये महानगरीय शहरों में नियमित रूप से चार वायु प्रदूषक, जिसमें आप देखिए सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि S O two, C O two, carbon dioxide, nitrogen के ऑक्साइड एन ओ एक्स के बारे में बात करता है। तो ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, ठीक है। इसमें क्या लगाओगे, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, चार में सी। और वैसे बता दूं, वो देखिए जब भी अंतिम उत्तर कुंजी यानी कि आंसर की जारी की गई थी मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा, तो इस क्वेश्चन को हटा दिया गया था, ठीक है, गलत माना गया था। वैसे आप लोग अगर लगाना चाहें तो सी लगा सकते हैं इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी औषधि फसल है? बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी एक औषधीय फसल है? गन्ना, धृत कुमारी, कपास, महुआ। तो आप सभी जानते हैं कि धृत कुमारी होगा इसमें, घृत कुमारी। आप सभी जानते हैं कि इसे आप लोग एलोवेरा के नाम से भी जानते हैं और एक लोकप्रिय औषधीय पौधा है जिसका उपयोग हजारों वर्षों से किया जा रहा है। एलोवेरा आप लोग वो फेस वॉश भी आप लोग देखते होंगे। और यह त्वचा की चोटों के इलाज हेतु सबसे बेहतर माना जाता है और जले को ठीक करने में एंटीसेप्टिक, एंटीऑक्सीडेंट ऐसे इस तरह की कई इसमें लाभकारी प्रभाव होते हैं। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, क्या कह रहा है? हरे पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा उपयोग किए जाने वाले सूर्य का प्रकाश परिवर्तित होता है। रासायनिक ऊर्जा, भौतिक ऊर्जा या ए बी दोनों सही, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए इसमें रासायनिक ऊर्जा लगाओगे। शोध एक तरह से आप देखिए पौधों में पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया पानी से इलेक्ट्रॉन और प्रोटो, प्रोटॉनों को प्रयोग करके सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। और इस तरह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में हरे पौधों द्वारा उपयोग किया जाने वाला सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, ठीक है। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सात, मनुष्य की श्रव्यता की सीमा क्या है? मनुष्य की श्रव्यता की सीमा क्या है? सुनने की सीमा क्या है? बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज, अस्सी हर्ट्ज से सौ हर्ट्ज, दो लाख हर्ट्ज से चार लाख हर्ट्ज या जीरो से बीस। तो आप सभी जानते हैं इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, बिल्कुल सही। कई प्रयोगों द्वारा ये ज्ञात हुआ है, सिद्ध हुआ है कि एक स्वस्थ युवा व्यक्ति लगभग बीस से लेकर बीस हजार हर्ट्ज तक की सभी ध्वनि आवृत्तियों को सुन सकता है। मानव श्रवण की अधिकतम सीमा लगभग आप देखेंगे पाँच से लेकर अठारह हजार तरंग अथवा चक्र प्रति सेकंड होती है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आठ, निम्नलिखित में से कौन सा एक मरुस्थल है? निम्नलिखित में से कौन सा एक मरुस्थलीय क्षेत्र है? सिंधु क्षेत्र, गंगा क्षेत्र, असम क्षेत्र या मध्य भारत का क्षेत्र? बताइए। तो इसमें आप सभी जानते हैं कि सिंधु का क्षेत्र। भारत कई मरुस्थलीय बायोम का निवास रहा है, जिसमें से प्रत्येक विशिष्ट पारिस्थितिक समुदाय को प्रदर्शित करता है। भारत के सबसे बड़े मरुस्थल में से एक थार मरुस्थल है। उत्तर पश्चिमी भारत में राजस्थान राज्य से लेकर आप देखते हैं पाकिस्तान में पाकिस-, पाकिस्तान तक आपको देखने को मिलता है। और भारत में उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी और पश्चिमी और दक्षिणी भागों में भी प्रमुख शुष्क क्षेत्र आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नौ क्या पूछ रहा है? अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बीस अप्रैल को, पाँच जून को, बाईस अप्रैल को, तीन मार्च को। तो आप सभी जानते हैं कि बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस प्रत्येक साल बाईस अप्रैल को मनाया जाता है, हर साल, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस हम में से प्रत्येक को यह दिला, याद दिलाने के लिए एक तरह से मनाते हैं कि पृथ्वी और उसके पारिस्थितिकी तंत्र में हमें जीवन और जीविका प्रदान करते हैं। और यह दिवस सामूहिक महत्ता का दिवस है। मानव एक तरह से आप सभी जानते हैं कि हमारी पृथ्वी के प्रति जागरूक हो सके। आप पृथ्वी माता कहते हैं ना, ना, उसी की बात हो रही है। और एक तरह से वर्तमान और भविष्य की पीढ़ियों की आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय आवश्यकताओं के मध्य संतुलन स्थापित करने के लिए एक तरह से इसे मनाया जाता है। उन्नीस सौ बानवे में इसे मनाने की घोषणा की गई थी पहली बार। एक बात और आपको बता दूं, गांधी जी का एक कोट्स आप लोगों ने बड़ा अच्छा, आप लोग कई बार उसे निबंध में आंसर राइटिंग में उपयोग कर लेते हैं कि देखिए हमारी पृथ्वी पर इतने प्राकृतिक संसाधन हैं कि वो हमारी ज़रूरत पूरा कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई लालची व्यक्ति आ जाए तो उसकी ज़रूरतें पूरी नहीं हो सकती हैं, कई पृथ्वी कम पड़ जाएंगी। और आप देखिए कि एक तरह से पृथ्वी में इतनी शक्ति है कि वो अपना नुकसान होता है उसकी भरपाई कर लेता है, बस हम लोग उसमें छेड़छाड़ ना करें। हमें प्रकृति बहुत कुछ दे रही पृथ्वी, हम उन्हें कुछ नहीं दे पा रहे हैं। आप देखिए कि एक गाय है या आप देखिए कोई भी पशु, तो आप देखिए वो अपने सीमित क्षेत्र तक रहता है, वो पृथ्वी को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता है। लेकिन हम देखते हैं कि हम लोग एक घर बना लिया, फिर हम तोड़ देते हैं और जंगल साफ कर लेते हैं, दूसरा बना लिया। और आपने देखा होगा कि पहले आप लोग घर से निकलते थे तो पेड़ ही पेड़ दिखाई देते थे, आज आप देखते हैं क्या बचा हुआ है, ठीक है।
और उसी का परिणाम हम लोग भुगत रहे हैं गर्मी के रूप में, सर्दी के रूप में, बरसात के रूप में। बरसात मालूम ही नहीं चलती कब हो गई। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दस। ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है। इसे आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। इस तरह के क्वेश्चंस आपके सिविल सर्विस में पूछता है, यूपीएससी में पूछता है, स्टेट पीसीएस यानी कि यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस में आते हैं। सम्मिलित नहीं है, अगर आप देखेंगे यहाँ लिखा होता कि सम्मिलित है तो आप देखते हैं इसका क्वेश्चंस का आंसर तुरंत बदल जाता। इसमें पहला क्या, ये पुस्तकें, पुस्तकों के नाम हो गए, बुक्स हो गई और उनके लेखक हो गए, राइटर। ए ऑप्शन कह रहा है the burning forest Nandini Kumari Sundar, one Indian girl Chetan Bhagat, Chitra often came to our house Kiran Doshi, island of lost girls Kunal Basu. बताइए इसमें से सही नहीं है सम्मिलित, तो आप सभी जाएंगे कि डी नहीं है, बाकी तीनों आपके बिल्कुल सही है। तीनों के बारे में भी याद रखिएगा, आपसे क्वेश्चन पूछे तो आप लोग आराम से दे पाएंगे। क्या कर पाएंगे, दे पाएंगे कम से कम। और ये याद रखिए the island of lost girls 2015 में और मंजुला पद्मनाभन के द्वारा लिखित गई थी, ना कि कुणाल बासु के द्वारा, इसलिए आपका डी गलत है। तो इसमें 10 में डी लगाओगे आप लोग। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि 2017 में मध्य प्रदेश से राज्यसभा की एक सीट पर हुए उपचुनाव में से इनमें से कौन सी महिला निर्वाचित हुई? यमुना देवी, राधा देवी, संपत्तिया उइके या कविता उइके। और आपको मालूम होना चाहिए कि ये तो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। वैसे आपको अभी बता चुका हूँ पहले कि राज्यसभा में कितनी सीटें हैं, लोकसभा में कितनी सीटें हैं और आपकी विधानसभा में कितनी सीटें हैं। आप लोग राज्यसभा सीटों के बारे में बताइए कि कितनी है मध्य प्रदेश में, नीचे लिखिए, और सबसे ज़्यादा किस राज्य में है और आप किस राज्य से हैं ये भी बताइए, और आप बताइए कि आपके राज्य में कितनी सीटें हैं। तो इसमें आप लोग संपत्तियां उइके लगाएंगे, ठीक है। भारतीय जनता पार्टी की आदिवासी नेता है ये, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, ये भी करंट का क्वेश्चन है। जनवरी 2018 तक भारत और पाकिस्तान ने एक समझौते के तहत अपने नाभिकीय ठिकानों की सूची का कितने बार आदान प्रदान किया और जिसमें यह कहा गया है कि दोनों देश एक दूसरे के नाभिकीय ठिकानों पर हमला नहीं करेंगे। 25 बार, 26 बार, 27 बार, 28 बार। तो ये याद रखिए 27 बार। 31 दिसंबर 1988 को एक हस्ताक्षर हुए थे, एक समझौता हुआ था और 2 जनवरी 1991 को ये लागू हो गया था। और इस समझौते के अंतर्गत दोनों देश प्रत्येक वर्ष यानी कि हर साल जनवरी की पहली तारीख को संधि के अंतर्गत एक दूसरे को परमाणु प्रतिष्ठानों और सुविधाओं को शामिल करके संदर्भ में सूचित करेंगे और दोनों देशों के मध्य इस प्रकार की सूची आप देखिए एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे से लगातार जारी हो रही है, पहली बार ये एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे को हुई थी, तो ये आप लोग याद रखिएगा। आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी है पाकिस्तान, और आप देखिए कि हमारे गुजरात की देख लीजिए या राजस्थान की देख लीजिए या फिर आप लोग किसकी पंजाब की देख लीजिए, जम्मू कश्मीर की देख लीजिए, लद्दाख की देख लीजिए, इन सब की सीमा भी गुजरात से लग, पाकिस्तान से लगती है। पहले पाकिस्तान हमारा ही हिस्सा हुआ करता था, फिर आप देखते हैं कि आगे चल के उन्नीस सौ सैंतालीस में अलग हो गया था। अगला क्वेश्चन है तेरह, विशाल सिक्का के स्थान पर इन्फोसिस। अब बताओ विशाल सिक्का के स्थान पर, विशाल सिक्का के स्थान पर इन्फोसिस के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सिक्का, दीपक पारेख, सलील पारेख, नंदन नील नीलेकनी या एन आर नारायण मूर्ति। तो याद रखिए इसमें आप लोग ललित, माफ करिए सलील पारेख होंगे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। बी ऑप्शन क्या रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। इन्फोसिस, इस कंपनी के बारे में सुने हैं आप लोग? इन्फोसिस के बारे में इसकी स्थापना हुई थी दो जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी में और इसका हेडक्वार्टर आपको बेंगलोर में देखने को मिलेगा, तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौदह, ये कह रहा है कि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? किसकी? आईएमएफ की बात हो रही है। एक सौ अट्ठासी, एक सौ नवासी, एक सौ सतासी या एक सौ नब्बे, बताइए इसमें कितने हैं? तो याद रखिए इसमें कितने होंगे आपके? एक सौ नवासी थे उस समय, एक सौ नवासी। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और अगर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में बात करें, क्योंकि इससे भी कई बार क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं और कई परीक्षाओं में आ चुके हैं, और आपके अंतर्राष्ट्रीय संगठनों फिर चाहे राष्ट्रीय संगठन हो, सबको कवर किया हुआ है। अगर आप लोग देखिए महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, अगर उसमें नहीं मिलता है कोई संगठन तो आप उसका नाम बताइए, उसे भी हम लोग कवर करवा देंगे। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएम की, आईएमएफ की बात करें तो 27 दिसंबर 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। अभी वर्तमान में आप देखिए कि इसमें 190 कंट्री शामिल है, यानी कि देश शामिल किए गए। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंद्रह, मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2013 में कितनी महिलाएं निर्वाचित हुई थी?
आप लोग बताइए कुछ इसमें। और आपको मालूम होना चाहिए, मैं आप लोगों से ये क्वेश्चन और पूछता हूँ कि 2018 में जो लोग मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए, इसमें कितनी शामिल की गई थी, इसमें इसमें कितनी महिलाएं हैं? ये आप लोग गूगल पर, आपके सामने गूगल बाबा रहते हैं, उनसे पूछिए, वो आपके सामने जो भी रिजल्ट दे आप लोग बताइए। 20, 22, 25, 28, तो उस समय कितनी थी? देखिए उस समय इस क्वेश्चंस को अगर हम लोग बात करें 15 क्वेश्चंस को, तो इसे हटा दिया गया था, क्योंकि कई हमने स्रोतों से एक तरह से हमने भी देखा, सर्च किया तो 18 थी, लेकिन इसमें आप देखिए 18 ऑप्शन ही नहीं था, इसलिए इस क्वेश्चंस पर आपत्ति दर्ज की गई थी और उसे हटा दिया गया था। यूपीपीसीएस में इस तरह का क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। अगला क्वेश्चन है 16, मध्य प्रदेश राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? 2003, 2004, 2005, 2006। 2005 में। कब? 2005 में। इसमें क्या लगाओगे? C option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 17, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने किस तिथि को जेरूसलम को इजराइल की राजधानी के रूप में मान्यता दी? 6 जनवरी 2018, 6 नवंबर 2017, 6 अक्टूबर 2017, 6 दिसंबर 2017। 6 दिसंबर 2017 को। और वैसे अब तो आप सभी जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का काम खत्म हो चुका है, वो चुनाव हार चुके हैं, तो जो बाइडन साहब अब राष्ट्रपति बन चुके हैं। लेकिन 2018 में आप देखेंगे तो उस समय आप देखिए कि डोनाल्ड ट्रंप ही राष्ट्रपति हुआ करते थे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 18, विश्व बैंक एवं डीआईपीपी द्वारा अक्टूबर 2016 में जारी की गई कारोबार सुगमता रिपोर्ट में किन दो राज्यों को संयुक्त रूप से पहला मिला, पहला स्थान मिला है? गुजरात तेलंगाना, तेलंगाना छत्तीसगढ़, गुजरात आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश तेलंगाना। बताइए इसमें। तो याद रखिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। और आप सभी जानते हैं कि आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश और दूसरा है आपका तेलंगाना। और एक बात और आपको मालूम होना चाहिए, आंध्र प्रदेश से अलग करके ही तेलंगाना आपका राज्य बनाया गया था। और भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया गया। और आगे चल के इसे राज्य बनाया गया था 1 नवंबर 1956 में। और यहाँ अगर आप लोग विधानसभा सीटों की बात करें तो 175 सीटें देखने को मिलेगी। विधान परिषद भी है, अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं, ठीक है। वहीं अगर हम लोग तेलंगाना की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसे जून 2014 में राज्य बनाया गया था, आप सभी जानते हैं। और इसकी राजधानी 2 जून 2014 हैदराबाद में है। इससे यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो 119 सीटें हैं, विधान परिषद में आपकी 40 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं।
और लोकसभा में आपकी सत्रह सीटें हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ एक संस्था के बारे में और उल्लेख हुआ है, विश्व बैंक के बारे में, वर्ल्ड बैंक के बारे में। अगर इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो जुलाई 1944 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये भी आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा। और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को एक तरह से आप देखिए अखिल भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश की ease of doing business report में टॉप स्थान दिया गया था, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं और रखना चाहिए मुझे लगता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कालिका पुराण के बारे में। कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? वैष्णव, शाक्त, बौद्ध, जैन। तो आप सभी जानते हैं कि जैन से संबंधित है। जैन धर्म के प्रमाण एक तरह से कालिका नामक एक धर्म ग्रंथ है और ये इसमें आप देखिए जैन धर्म है, लेकिन अधिकांश स्रोतों में अगर आप लोग सर्च करें ना तो शक्ति संप्रदाय से के साथ जुड़ता है, लेकिन एन mppsc ने उसे जैन माना था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बीस, प्राचीन काल में किस वर्ण की को सार्थवाह भी कहा जाता था? प्राचीन काल में किस वर्ण को सार्थवाह भी कहा जाता था? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो आप सभी जानते हैं कि वैश्य को कहा जाता था। वैदिक काल के बाद वैश्यों को व्यापार और वाणिज्य विनियमित करने के लिए विभिन्न प्रकार के संघ, जिसे आप लोग संघ को गिल्ड कहते थे, विकसित किए गए थे, जिन्हें सैनी, निगम, पुगा के नाम से जानते थे। यह अन्य वर्गों के अनाधिकार प्रवेश से बचने और एकाधिकार विकसित करने के लिए भी था। उचित आचरण नियमावली संघ गिल्ड के द्वारा तैयार की गई थी और जिसमें सार्थवाह या सरणी प्रमुख के नाम से जानते थे इसे। ठीक है, बेस्ट सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्कीस, शुंगों के पूर्वज मूलतः किस स्थान से थे? शुंगों के बारे में आप लोग पढ़े होंगे ना, मगध, प्रयाग, उज्जैन, सौराष्ट्र। तो याद रखिए उज्जैन से थे। उज्जैन महाकालेश्वर मंदिर आप लोगों ने सुना है ना, बताइए उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? अगर आप लोग पुरातात्विक खोजों और मुद्रा शास्त्रों के अनुसार अगर देखें तो यह निष्कर्ष निकलता है कि उनका आरंभ उज्जैन अवंती से हुआ था। पहले उज्जैन को आप लोग अवंती के नाम से जानते थे। कर्ण और शुंग वंश के शासक जो भगवान शिव के उपासक थे और एक सौ ईसा पूर्व के सिक्कों के माध्यम से शैव धर्म का प्रचार भी इन्होंने किया था। और इस तरह से आप देखेंगे उज्जैन में खुदाई से प्राप्त सिक्कों ने भारतीय इतिहास को समृद्ध बनाया और इन्होंने गुप्त, मौर्य, शुंग, सातवाहन वंश के शासकों को एक तरह से इनके बारे में जानकारी दी है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 22, शेर शाह का उत्तराधिकार था। शेर शाह का उत्तराधिकारी कौन था? सुजात खां, इस्लाम शाह, फिरोज शाह या मोहम्मद शाह आदिल? तो इसमें याद रखिए आपका इस्लाम शाह था। और आप सभी लोगों ने देखा होगा कि शेर शाह सूरी के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। सासाराम बिहार में इसका मकबरा आपको देखने को मिलेगा। इसका सबसे बड़ा पुत्र था आदिल खान रणथंभौर में, और सबसे छोटा था जलाल खान, ये रीवा में था। इसने आपका इस्लाम नामित किया था एक तरह से, आप लोग याद रखिएगा। इस्लाम शाह की उपाधि ग्रहण की थी उसने, जलाल खान ने, ठीक है। उसी का एक तरह से सुल्तान घोषित किया गया था। 1545 की बात है जब इसकी डेथ हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 23, ईस्ट इंडिया कंपनी के की प्रारंभिक दौर में वेस्टर्न प्रेसिडेंसी कहाँ थी? इंडिया ईस्ट कम, ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रारंभिक दौर में पश्चिमी प्रेसिडेंसी कहाँ थी? सूरत, सतारा, बॉम्बे, पणजी। तो आप बताइए कि इसमें सूरत लगाओगे आप लोग, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1612 में गुजरात के सूरत स्थित बंदरगाह पर अपना नींव स्थापित की थी, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, तो याद रख पाओगे। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 24, ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से सड़ चुका है, हर तरह से भ्रष्ट, अत्याचारी, वाहीन है, यह कथन किसके द्वारा किया गया था बताइए? तो इसमें आप लोग ब्रिटिश साम्राज्य की जड़ें सड़ी हुई है और हर दिशा में भ्रष्टाचार है तथा अत्याचारी और मतलबियों का बोलबाला है, यह कथन किसने कहा था? सिस्टर निवेदिता, सावित्रीबाई फुले, एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक। तो आप सभी जानते हैं कि सिस्टर निवेदिता, भगिनी ने निवेदिता के नाम से आप लोग जानते थे। मार्गेट मार्गरेट एलिजाबेथ नोबल के रूप में जन्मी भगिनी निवेदिता भारत में निवेदिता के रूप में प्रसिद्ध हुई। वह स्वामी विवेकानंद की शिष्या थी। उन्हें विवेकानंद द्वारा शेरनी, रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लोकमाता, राष्ट्र की माता और अरविंद घोष द्वारा इन्हें अग्नि शिखा, अग्नि की ज्योति के रूप में नाम दिया गया था। इंग्लैंड में उन्हें द चैंपियन फॉर इंडिया के नाम से भी जाना जाता था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। उन्होंने जब अपने मित्र मिस मैकलॉयड को 1900 से लेकर 1905 के बीच जो लिखे पत्र थे, उनके कई पत्र थे, इसमें ब्रिटिश शासन के प्रति उनकी घृणा को प्रकट किया था उन्होंने, ये बातें उसमें लिखी हुई थी, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 25, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, यूसुफ मेहर अली, अरुणा आसफ अली। तो आप सभी जानते हैं कि यूसुफ मेहर अली ने, सी ऑप्शन बिल्कुल सही लगेगा, लेकिन कई लोग महात्मा गांधी लगा देते हैं, तो ये बात आप लोग जरूर याद रखिएगा।
कि भारत छोड़ो का नारा समाजवादी कांग्रेस नेता बॉम्बे के तत्कालीन उस समय के मेयर थे यूसुफ मेयर अली, इनके द्वारा लिखा गया था और जिसके बारे में माना जाता है कि उन्होंने 1942 में एक बैठक के दौरान महात्मा गांधी को नारा प्रस्तावित किया था। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कांग्रेस ने भारत में ब्रिटिश शासन की अंत की मांग करने के लिए एक तरह से आप देखिए 8 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को की गई थी। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 26, एक आ रहा है प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? M Visvesvaraya, J R D Tata, J D Birla, Pattabhi Sitaramayya. तो याद रखिए एम विश्व विश्वेश्वरैया, ठीक है। कभी कभी नाम इस तरह का रहता है कि आप देखिए उच्चारण करने में भी दिक्कत होने लगती है। प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया पुस्तक एम विश्वेश्वरैया द्वारा लिखी गई थी और ब्रिटिश सरकार के आर्थिक आलोचक में से एक थे। उन्होंने लगभग 8 दशक पूर्व भारत की आर्थिक योजना के मॉडल का मार्ग भी बताया था। उन्हें आप जानते हैं कि 1955 में देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। इतने सम्मानित व्यक्ति थे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 27, किस नरसंहार को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग कांड कहा जाता है? किस नरसंहार को मध्य प्रदेश का जलियांवाला बाग त्रासदी के रूप में भी आप लोग जानते हैं? चरण पादुका नरसंहार या झाबुआ नरसंहार, मंडला नरसंहार या अमझेरा नरसंहार? तो आप सभी जानते हैं कि चरण पादुका नरसंहार, इसे जलियांवाला बाग भी कहते हैं आप लोग। और 14 जनवरी 1930 को एक तरह से एक विरोध किया गया था, उसी पर आप देखिए कि ब्रिटिश सेना द्वारा गोली चला दी गई थी और इसमें कई लोग मारे गए थे। तो ये छतरपुर शहर में देखेंगे आप लोग, छतरपुर जिले में ये घटना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र, गंगा, गोदावरी, सिंधु। तो आप सभी जानते हैं कि गंगा है। गंगा जो विशाल हिमालय से निकलती है, भारतीय उपमहाद्वीप की एक पार सीमा नहीं है, जो आप सभी जानते हैं कि भारत बांग्लादेश से होकर जाती है। 2525 किलोमीटर लंबी है ये, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में ये बहती और याद रखिए सबसे बड़ी बात यही है, भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? भारत की दक्षिणतम पहाड़ी कौन सी है? नीलगिरी, अन्नाईमलाई, कार्डमम, नल्लाई मलाई। तो याद रखिए इसमें कौन सी होगी?
इसमें कार्डमम होगा, ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। इलायची की पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट और भारत की सुदूर दक्षिण पहाड़ी का भाग है। पश्चिमी घाट को स्थानीय रूप से विभिन्न नामों से जानते हैं, जैसे महाराष्ट्र में सह्याद्री, कर्नाटक और तमिलनाडु में नीलगिरी पहाड़ियाँ, केरल में अन्नामलाई पहाड़ियाँ और इलायची पहाड़ियाँ। तो ये आप लोग जरूर याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है तीस, भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य सीमाओं को छूता है? भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है, यानी कि सबसे ज्यादा राज्यों से उसकी सीमा लगती है? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश आप देखिए नौ राज्यों को आप देखिए एक तरह से सीमा लगती है, समझ रहे हैं आप लोग। अब आप कहेंगे कि नौ राज्य बता दीजिए, और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे तो नेपाल से लगती है। बिहार चलिए, झारखंड चलिए, छत्तीसगढ़ चलिए, मध्य प्रदेश चलिए, फिर आप लोग राजस्थान चलिए, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और इस तरह से उत्तराखंड, ये नौ राज्यों को सीमा लगती है इसकी, केंद्र शासित दिल्ली प्रदेश से भी लगती है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के बारे में अगर आप जानना चाहें कुछ बता दें, किसके बारे में? उत्तर प्रदेश। और राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण माना जाता है इसे। ऐसा क्यों कहा जाता है? कई लोग तो कहते हैं कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर निकलता है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और इसे 24 जनवरी 1950 को राज्य बनाया गया था। आप सभी जानते हैं कि 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाते हैं। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, राज्यसभा में 100 सीटें हैं, माफ करिए विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद भी है उसमें 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। यानी कि आप राज्यसभा देख लीजिए, लोकसभा देख लीजिए, विधानसभा, विधान परिषद, सबसे ज्यादा सीटें हैं। और इसीलिए आप देखें कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण भी माना जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 31, भारत का दूसरा बड़ा नदी बेसिन है। भारत का दूसरा बड़ा नदी बेसिन है Mahanadi basin, Narmada basin, Godavari basin, Kaveri basin. तो आप सभी जानते हैं कि गोदावरी बेसिन होगा इसमें। गोदावरी नदी भारत की एक मुख्य नदी है जो पश्चिम से दक्षिण भारत की ओर बहती है। तो ये भी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये भी गंगा के बाद सबसे बड़ी है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसकी अपवाह तंत्र की बात करें तो छह राज्यों में मौजूद, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, उड़ीसा। ठीक है, तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बत्तीस, पाक जलडमरू किन के मध्य स्थित है? भारत पाकिस्तान, भारत बांग्लादेश और भारत श्रीलंका, भारत मालदीव। तो आप सभी जानते हैं कि भारत श्रीलंका के बीच है, लेकिन अधिकतर बच्चे क्या करते हैं कि जो पढ़ते नहीं है वो अंदाजा लगा लेते हैं पाक लिखा हुआ है तो पाकिस्तान के बीच है, लेकिन याद रखिए कि इसमें सी ऑप्शन होगा। पाल्क जल जलडमरू के नाम से इसे आप लोग जानते हैं, भारत और श्रीलंका के बीच आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, मन्नार की खाड़ी भी आप लोग पढ़े होंगे, ये भी भारत और श्रीलंका के बीच आपको देखने को मिलेगी। हमारा पड़ोसी है ना श्रीलंका, सांस्कृतिक संबंध भी हमारे काफ़ी इनसे मिलते जुलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतीस, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन एक निम्न वायु दाब पेटी स्थित है। व्यापारिक एवं पछुआ हवाओं की पेटी के मध्य, पछुआ एवं ध्रुवीय हवाओं की पेटी के मध्य, ध्रुवों के समीपवर्ती क्षेत्रों में या भूमध्य रेखा पर। तो याद रखिए भूमध्य रेखा पर आपको देखने को मिलेगा। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र I T C Z जिसे आप लोग कहते हैं, ये जिसे भूमध्य रेखीय अभिसरण क्षेत्र भी कहा जाता है। ये अभिसारी व्यापारिक पवनों और भूमध्य रेखा के समीप पृथ्वी के चारों ओर वृत्ताकार क्षेत्र बनाने वाली बढ़ती हवाओं की पेटी है। बढ़ती हवाएं उच्च मेघाच्छादन, बारंबार मेघ गर्जन, भारी वर्षा उत्पन्न करती हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है चौंतीस, कान्हा किस लिए, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? शेरों के लिए, गायों के लिए, हाथियों के लिए, बाघों के लिए। बाघ के लिए, बाघों के लिए। और आप सभी जानते हैं टाइगर प्रदेश भी कहते हैं मध्य प्रदेश को, नदियों का मायका भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी कहते हैं, हृदय प्रदेश भी कहते हैं। तो इन सब के बारे में भी याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पैंतीस, नेपानगर का संबंध किस उद्योग से है? नेपानगर का, नेपानगर का संबंध किस उद्योग से है? और खाद, अखबारी कागज, चीनी, ऊनी वस्त्र। तो याद रखिए, आप सभी को मालूम होगा, कागज, अखबारी कागज के लिए काफी ये प्रसिद्ध है। ठीक है, मध्य प्रदेश का एक शहर आपको नेपानगर देखने को मिलेगा ना, उसी की बात हो रही है। चलिए अगला क्वेश्चन है छत्तीस, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा एक अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर पर या उसके निकट स्थित है? जबलपुर, रीवा, पन्ना, कटनी। तो याद रखिए जबलपुर होगा इसमें। क्या होगा? जबलपुर होगा। और किसी स्थान का देशांतर मुख्य मुख्य भूमध्य रेखा के पूर्व या पश्चिम उस स्थान का कोणीय दूरी भी बताता है, समय भी बताता है। तो ये आप लोग जरूर याद रख सकते हैं।
चलिए आगे आगे चलते हैं। एक जिला है जबलपुर, आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश में भावांतर भुगतान योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? महिला विकास, कृषि, बाल विकास या उद्योग? तो ये तो आप सभी को मालूम होगा कि कृषि क्षेत्र से संबंधित थी। इस योजना के तहत सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य का उपयोग एक मार्गदर्शक के रूप में जारी रखती है, लेकिन यह किसानों के से उपज नहीं खरीदती है। इसके बजाय आप देखेंगे किसान को मौजूदा बाजार मूल्य और घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य के बीच अंतर की आंशिक क्षतिपूर्ति करती है। यानी कि आप देखिए किसान ने अगर आप सोचिए बीस रुपया किलो के हिसाब से अगर गेहूं का रेट रखा हुआ है बाजार में, और आप देखिए अगर उससे कम मिलता है तो जो बीच का एक तरह से अंतर रहेगा ना, ये सरकार भुगतान करेगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तीस, सीमा सुरक्षा बल के पास किन देशों की सीमाओं पर रक्षा का दायित्व तो होता है? पाकिस्तान नेपाल, पाकिस्तान भूटान, पाकिस्तान बांग्लादेश, पाकिस्तान चीन। बीएसएफ के बारे में बात हो रही है, बॉर्डर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के बारे में आप सभी जानते भी होंगे, जानते हैं या नहीं जानते? इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा आपको। और आप सभी जानते हैं एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई थी एक तरह से। तो किसके बीच होता है बताइए कुछ इसमें, तो ये आपको मालूम होना चाहिए, ये आपका बांग्लादेश और पाकिस्तान। ठीक है, और इस बांग्लादेश की भी एक कहानी है। अब देखिए कि पहले जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग हुआ पाकिस्तान, तो पाकिस्तान का हिस्सा था बांग्लादेश, लेकिन आगे आप देखते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है और उस समय हम लोग पाकिस्तान के दो टुकड़े कर देते हैं। इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी, तो पाकिस्तान से अलग करके बांग्लादेश बनाया गया था। ठीक है, तो ये सीमा सुरक्षा बल पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ जो भारत की सीमा लगती है इसकी रक्षा करता है। और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की बात करें सीआरपीएफ की, तो केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से सबसे बड़ा बल भी है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। केंद्रीय औद्योगिक औद्योगिक सुरक्षा बल के बारे में भी आप लोग सुने होंगे, आई सी I S F के बारे में, विभिन्न सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रम जो पी एस सी होते हैं ना, अन्य महत्वपूर्ण अवसंरचना प्रतिष्ठानों, देश के प्रमुख हवाई अड्डों, चुनाव के दौरान सुरक्षा, अन्य आंतरिक सुरक्षा कार्यों, वी वी I P को सुरक्षा प्रदान करने का काम होता है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस के बारे में भी सुने होंगे, I T B P के बारे में। लद्दाख में कारो काराकोरम दर्रे से अरुणाचल प्रदेश में दिफूला तक चीन की सीमा पर सुरक्षा की तैनाती करता है। एस एस बी के बारे में सुने होंगे, सशक्त सीमा बल, ये भारत नेपाल और भारत भूटान सीमाओं की रक्षा करता है, तो इनके बारे में भी याद रखिए। अगर आप लोग फोर्स में जाना चाहते हैं तो आपसे क्वेश्चन इस तरह के पूछ लेगा, कई बार कई परीक्षाओं में आते रहते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनतालीस, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं? कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं पूछ रहा है आपसे। न्याय justice N D Ojha, justice P P Dikshit, justice G D Dikshit और जस्टिस जी पी सिंह। बताइए कुछ। तो याद रखिए इसमें आपके जस्टिस जी डी दीक्षित नहीं रहे, ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रख सकते हैं आप। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल को विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्याति करने की शक्ति प्राप्त है? आपने देखा होगा कि पिछले क्वेश्चन पेपर में मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था कि राज्यपाल को किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन, दो सौ बारह, दो सौ तेरह। तो याद रखिए दो सौ तेरह। आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछता हूँ कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस आर्टिकल के, के अंतर्गत मिली हुई है। और एक बात और बता दूं, देखिए जब विधानमंडल ना चल रहा हो तो आप देखिए कि राज्य कोई कानून की जरूरत है तो राज्यपाल इस तरह का कानून बना सकता है, अध्यादेश ला सकता है। लेकिन याद रखिए आपको उतनी ही शक्ति होगी जितना कि एक कानून जो प्रक्रिया से आप देखिए विधानमंडल से होकर गुजर कर बनता है, उतना ही शक्तिशाली होगा। ठीक, आगे जाके इसे आपको पास करवाना होता है विधानमंडल में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतालीस, वर्ष 2011-12 से 2015-16 तक मध्य प्रदेश की सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी में वृद्धि दर रही है ग्यारह दशमलव नौ परसेंट, पंद्रह दशमलव नौ परसेंट, सोलह दशमलव नौ परसेंट, सत्रह दशमलव नौ परसेंट। तो याद रखिए इसमें क्या लगाओगे, इसमें आपका देखिए इकतालीस में, वैसे आपको बता दूं इकतालीस हटा दिया गया था क्योंकि इसमें आपका रहा था चौदह दशमलव उनतालीस परसेंट, लेकिन आप देखिए इसमें ऑप्शन नहीं है तो इस क्वेश्चंस को भी हटा दिया गया था। और ये क्वेश्चंस हट जाते हैं ना तो आगे चल के क्या होता है कि उसी आधार पर आपका कट ऑफ बनेगा इन क्वेश्चंस को हटाकर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयालीस, स्वतंत्र भारत में प्रथम बार संसदीय सचिव का पद किस वर्ष सृजित किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में, बावन में, संतावन में, बासठ में। तो याद रखिए उन्नीस सौ इक्यावन में। भारतीय जो संसदीय सचिव का इतिहास की बात करें तो यह पद उन्नीस सौ इक्यावन में बनाया गया था सी राजगोपालाचारी के मंत्रिमंडल में। वर्ष उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ तिरपन के बीच संसदीय सचिव का एक पद था, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सही सम्मिलित है? निम्नलिखित में से सही सम्मिलित देखना है आपको, सही सम्मिलित नहीं है पूछ रहा है। तीन तो आपके सही होंगे, एक नहीं होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद हो गया, संबंधित राज्य हो गया। तीन सौ इकहत्तर नागालैंड, तीन सौ तीन सौ इकहत्तर का नागालैंड, तीन सौ इकहत्तर खा असम, तीन सौ इकहत्तर गा मेघालय, तीन सौ इकहत्तर घा आंध्र प्रदेश। तो याद रखिए इसमें मेघालय नहीं होगा, तीन सौ इकहत्तर गा में मेघालय नहीं होगा, बाकी आपके तीनों बिल्कुल सही है। मणिपुर होता है गा में, ठीक है। वैसे आपको मालूम हो, बता दूं कुछ जानकारी के लिए, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर आप लोग अगर पढ़ेंगे तो महाराष्ट्र और गुजरात के संबंध, राज्यों के संबंध में कुछ विशेष प्रावधान रखे गए हैं। अगर अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए या का पढ़ेंगे आप लोग तो नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष प्रावधान की बात की गई है। अगर अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर खा या बी इसे आप लोग दे दीजिए तो असम राज्य से संबंधित है। तीन सौ इकहत्तर सी ये मणिपुर से, तीन सौ इकहत्तर डी आंध्र प्रदेश से है, तीन सौ इकहत्तर ई ये आंध्र प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर एफ ये सिक्किम राज्य से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर जी ये आपका मिजोरम से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर एच ये अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर आई गोवा से संबंधित है और तीन सौ इकहत्तर जे कर्नाटक राज्य से संबंधित है। तो इन सभी को याद रखिए, कई बार क्वेश्चन इनसे पूछ लेता है। इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चवालीस, लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? आप सभी जानते हैं कि आरक्षित कहने का मतलब होता है कि जिस सीट पर अनुसूचित जाति का आरक्षण है, आरक्षित है वो, उस पर केवल अनुसूचित जाति के लोग ही चुनाव लड़ सकते हैं, अन्य जाति के नहीं, ठीक है। नवासी, माफ करिए उनसठ, उनहत्तर, उन्यासी, चौरासी। तो आप सभी जानते हैं कि चौरासी होगी। कितनी? चौरासी होगी। आप लोग ये बात बताइएगा, अभी टोटल हमारे लोकसभा में टोटल कितनी सीटें हैं, ये नीचे आप लोग लिखिए, और आपके राज्य में कितनी है वो भी बताइए। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित है? राज्य हो गए और राज्यों राज्यसभा में आवंटित स्थानों की संख्या हो गई। आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। आंध्र प्रदेश में अठारह कह रहा है, उड़ीसा में दस कह रहा है और तमिलनाडु में अठारह कह रहा है, महाराष्ट्र में आपका उन्नीस कह रहा है। अब आपको सही बताना है इसमें से, बताइए। तो आप सभी जानते हैं कि आंध्र प्रदेश में आपकी कितनी है? ग्यारह है, और तमिलनाडु में आपकी, उड़ीसा में दस है, तमिलनाडु में अठारह है, उन्नीस आपकी महाराष्ट्र में है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल गलत है, सही सम्मिलित नहीं है, क्योंकि यहाँ अठारह दिया गया और यहाँ है कितनी? ग्यारह, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। रख पाओगे या नहीं रख पाओगे बताइए कुछ। आंध्र प्रदेश राज्यसभा में ग्यारह है, ना कि अठारह। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला है छियालीस क्वेश्चन, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ साठ में या उन्नीस सौ इकसठ में? तो ये आपकी हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही। क्या ये ग्वालियर में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है।
रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर रखा गया इसका नाम। आप सभी जानते हैं कि बनारस में इनका जन्म हुआ था, झांसी में इनकी शादी हुई थी, ग्वालियर में इनकी डेथ हुई थी। आपने देखा होगा कि शहीद हो गई थी लड़ते हुए, और इनकी समाधि आपको ग्वालियर में ही देखने को मिलेगी फूलबाग पर, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतालीस, एन पासेंट किस खेल से संबंधित है? बिलियर्ड्स, स्नूकर, कैरम, शतरंज। तो याद रखिए शतरंज से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, प्रथम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? विश्वनाथन आनंद, गीत सेठी, सचिन तेंदुलकर, धनराज पिल्ले। तो याद रखिए विश्वनाथ आनंद को, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। और अब तो आप जानते हैं ध्यानचंद पुरस्कार के नाम से भी जानने लगे आप लोग इसे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, उनचास, लीवरो किस खेल से संबंधित? कबड्डी, खो खो, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल। तो आप सभी को मालूम होगा कि ये तो आपका वॉलीबॉल है। एक लिबरो इंडोर वॉलीबॉल में एक रक्षात्मक विशेष स्थिति है, ठीक है, और उन्नीस सौ निन्यानवे में इस खेल में नियम के साथ जोड़ा गया था इसे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहली बार उन्नीस सौ पचासी में द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन था? उन्नीस सौ पचासी में जब पहली बार ये दिया गया तो उसका पुरस्कार विजेता कौन था? ओ एम नम्बियार, ओम प्रकाश भारद्वाज, बी बी भागवत, उपयुक्त में से सभी। तो याद रखिए उपयुक्त में से सभी, डी ऑप्शन होगा आपका, इन सभी को दिया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यावन, मैराथन रेस की दूरी कितनी होती है? इक्कीस मील तीन सौ पचासी गज, पच्चीस मील तीन सौ पचासी गज या छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज या आपका बयालीस किलोमीटर। तो याद रखिए छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज मैराथन लंबी दूरी की दौड़ होती है, ठीक है। इसे दौड़कर, चलकर या रन वॉक करके इसे पूरा किया जाता है। इसमें व्हील चेयर वर्क भी होता है। बयालीस दशमलव एक सौ पंचानवे किलोमीटर की लगभग होता है। इसमें आप देखेंगे छब्बीस दशमलव दो सौ उन्नीस मील या फिर अगर छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज भी होता है। इस तरह से आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है बावन, किस भारतीय खिलाड़ी ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है? गगन नारंग, राजवर्धन सिंह राठौर, अभिनव बिंद्रा, सुशील कुमार। अभिनव बिंद्रा, ठीक है, एयर राइफल निशानेबाजी में इन्होंने जीता था, तो ये भी आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है? राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? उनतीस सितंबर, चौदह नवंबर, उनतीस अगस्त, उनतीस जुलाई। तो ये तो आपको मालूम होगा कि उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, हर साल मनाते हैं। हॉकी के खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के बारे में आप लोग सुने हैं, उन्हीं के एक तरह से जन्मदिन को मनाते हैं, जिन्हें आप लोग हॉकी का जादूगर भी कहते थे।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौवन, वह खिलाड़ी कौन है जिसे अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न, पद्मश्री सभी दिए गए थे? अभिनव बिंद्रा, सचिन तेंदुलकर, प्रकाश पादुकोण, पुलेला गोपीचंद। तो याद रखिए पुलेला गोपीचंद होंगे, पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी थे, ठीक है। मध्य प्रदेश, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मध्य प्रदेश की निम्नलिखित में से कौन सी घाटी भ्रंश घाटी नहीं है पूछ रहा है। सोन घाटी, नर्मदा घाटी, ताप्ती घाटी, चंबल घाटी। तो याद रखिए चंबल घाटी नहीं है। नर्मदा, सोन, ताप्ती ये आप देखेंगे भ्रंश घाटी में आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छप्पन, मध्य प्रदेश का सर्वोच्च शिखर धूपगढ़ स्थित है सतपुड़ा, सतपुड़ा श्रेणी में, महादेव श्रेणी में, मैकाल श्रेणी में या विंध्य श्रेणी में? तो याद रखिए आपका महादेव श्रेणी में आता है। धूपगढ़ पर्वत या धूपगढ़ मध्य प्रदेश में एक सबसे ऊंची चोटी पर्वत चोटी है, समझ रहे हैं। महादेव पर्वत श्रेणी सतपुड़ा पर्वत का भाग है, इसलिए सब सही उत्तर होगा बी। और पचमढ़ी में स्थित है, इसकी ऊंचाई है तेरह सौ पचास बावन मीटर, ठीक है, लगभग, या चार हजार चार सौ उनतीस मीटर लगभग आप देखें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अगला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी चंबल में नहीं मिलती है? क्षिप्रा, कालीसिंध, बेतवा, पार्वती। अब देखिए मध्य प्रदेश में क्वेश्चन पेपर कौन बनाता है, कई क्वेश्चंस गलत होते हैं। इसमें होगा बेतवा। बेतवा नदी चंबल नदी की सहायक नदी नहीं है, यह यमुना नदी की प्रमुख तट एक तरह से नदी है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसमें बनास, काली सिंध, क्षिप्रा, पार्वती आपकी चंबल नदी की सहायक नदियां हैं। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अंठावन, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला गुजरात और राजस्थान राज्य की सीमाओं को छूता है? झाबुआ, अलीराजपुर, रतलाम, मंदसौर। तो ये तो आपको मालूम होगा कि झाबुआ छूता है दोनों राज्यों की सीमाओं को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पड़ोसी है ये सभी राज्य। मध्य प्रदेश की जलवायु है भूमध्यरेखीय, मरुस्थलीय, ध्रुवीय, मानसूनी। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि मानसूनी है। क्या है? मानसूनी है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साठ, मलाजखंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? लिग्नाइट, तांबा, हीरा, लोह, लोहे अयस्क। तो आप सभी को मालूम होगा कि ये किससे है? तांबा से, कॉपर से। कैसे? कॉपर से। बालाघाट जिले में आप देखते हैं ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इकसठ, मध्य प्रदेश किस जिले में जनजातीय जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत के मामले में पूछ रहा है? जनसंख्या के मामले में नहीं, झाबुआ, बड़वानी, अलीराजपुर, डिंडोरी। तो ये अलीराजपुर में होगा, ठीक है।
अगर 2011 के अगर अनुसार जनगणना के अनुसार अगर हम देखें तो अलीराजपुर में आप देखेंगे एससी की जनसंख्या छः दशमलव चार प्रतिशत है, जबकि एसटी की यहाँ इकतीस दशमलव नौ परसेंट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बासठ, गुजरी महल किसने बनवाया था? अकबर ने, शाहजहां ने, मानसिंह ने, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिए मानसिंह ने बनवाया था। गुजरी महल पुरातत्व संग्रहालय ग्वालियर में आपको देखते हैं ना, राजकीय संग्रहालय है, ठीक है, यही गुजरी महल किले में स्थित है। इन्होंने अपनी पत्नी मृगनयनी के लिए बनवाया था। ठीक है, गुर्जर राजकुमार थी जो। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, मध्य प्रदेश का कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग तीन पर स्थित नहीं है? सेंधवा, मऊ, सारंगपुर, सुजालपुर। तो याद रखिए सुजालपुर नहीं है, बाकी तीनों तो होंगे आपके। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौसठ, ये करंट से जुड़ा हुआ है। मध्य प्रदेश के 2017-18 के बजट में A A M R U T योजना के लिए कितना प्रावधान दिया गया था, कितना पैसा? 500 करोड़, 600 करोड़, 700 करोड़, 800 करोड़। तो याद रखिए 700 करोड़ दिया गया था। ठीक है, स्वच्छ भारत अभियान के लिए उस समय 600 करोड़ रुपए दिए गए थे। अमृत योजना के लिए आप देखिए 700 करोड़ दिए गए थे। सिटी मिशन के लिए, स्मार्ट सिटी मिशन के लिए 700 करोड़ दिए गए थे। तो चलिए ये तो करंट का था तो फिलहाल निकल चुका है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश किस जिले का लिंगानुपात 1000 से अधिक है? अनूपपुर का, बुरहानपुर का, इंदौर का, डिंडोरी का। तो याद रखिए इसमें आप देखें कि डिंडोरी का है। और वैसे आपको अगर भारत का पूछे, भारत का आप लोग बताइए और मध्य प्रदेश का बताइए कि लिंगानुपात आखिर है क्या। ठीक है, मध्य प्रदेश का और भारत का लिंगानुपात कितना कितना है, दोनों आप लोगों को बताना है। अगर आप किसी और राज्य से संबंध रखते हैं तो उस राज्य का नीचे आप लोग लिखिए। इनमें से कौन मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव नहीं है, नहीं रहे? R P Naik, B K Dubey, R S Khanna, P K Noronha. तो याद रखिए पी के नरोन्हा नहीं रहे हैं इसमें, बाकी तीनों रहे हैं। डी ऑप्शन लगाओगे आप लोग। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौसठ, मध्य प्रदेश जिला योजना समिति अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? उन्नीस सौ संतानवे में, पंचानवे में, तिरानवे में, इक्यानवे में। तो याद रखिए पंचानवे में किया गया था। ठीक है, पंचानवे में। क्या लगाओगे? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है अड़सठ, तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम में वित्तीय सहयोग प्रदान करने वाला संगठन है? I M F, I F C, I F A D, I I M A. बताइए। तो याद रखिए I F A D होगा इसमें। I F A D द्वारा सहायता प्राप्त तेजस्विनी ग्रामीण महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम मध्य प्रदेश के छह जिलों में चलाया गया था उस समय। I F A D.
चलिए आगे चलते हैं हम लोग अब। अगला क्वेश्चन है उनहत्तर, मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का प्रारंभ कब हुआ था? 2008-9 में, 2009-10 में, 2011-12 में, 10-11 में और 2011-12 में। तो याद रखिए 2011 10-11 में शुरू की गई थी, ठीक है। 500 से कम जनसंख्या वाले सामान्य श्रेणी के गांव और 250 से कम जनसंख्या वाले जनजातीय प्रभुत्व वाले राजस्व गांव को सड़क बनाने हेतु एक तरह से इस योजना का शुभारंभ किया गया था, ठीक है। 70 क्वेश्चन है हमारे सामने। MP incubation and startup policy किस वर्ष से लागू की गई थी? 2013 से, 14 से, 15 से, 16 से। तो याद रखिए 16 से की गई थी। राज्य में युवा उद्यमियों के लिए नवाचार और स्टार्टअप परिस्थिति की एक तरह से को पोषित करने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने ये योजना चलाई हुई थी, ठीक है। 1 अक्टूबर 2016 को लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 71, जनवरी 2018 में friends of M MP conclave किस शहर में आयोजित किया गया था? भोपाल, जबलपुर, इंदौर, ग्वालियर। तो आप सभी को मालूम होगा कि इंदौर में किया गया था, ठीक है। ये एक तरह से प्रवासी भारतीय दिवस की तर्ज पर ही स्थापित था, ठीक है। अन्य देशों में रहने वाले मध्य प्रदेश के लोग इस दो दिवसीय कार्यक्रम में भाग लेने के लिए आ रहे आए थे। अगला क्वेश्चन है 72, अटल ज्योति योजना 2013 के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों को कितने न्यूनतम बिज, घंटे बिजली देने का प्रावधान किया गया है? 10, 12, 14, 16। तो याद रखिए इसमें आप लोग देखिए 10 घंटे। अब आपके क्षेत्र में कितनी आती है आप लोग बताइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 73, कंप्यूटर पर लिखित लिंक्ड जानकारी को संग्रह को जो इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध है कहा जाता है। Web, web server, web store, world wide web या वेब इंफॉर्मेशन। तो आप देखिए कि वर्ल्ड वाइड वाइड वेब कहते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। इंटरनेट के माध्यम से कंप्यूटर पर उपलब्ध होने वाले लिंक की जानकारी का संग्रह रहता है। और सर टिम बर्नर्स ली के एक ब्रिटिश कंप्यूटर वैज्ञानिक थे जिन्होंने उन्नीस सौ नवासी में डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया हुआ था, ठीक है। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। कंप्यूटर से भी mppsc में कई क्वेश्चन आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है 74, वेबसाइट खोलने के बाद वेब ब्राउजर द्वारा प्रदर्शित पहला पेज इसे क्या कहते हैं? होम पेज या ब्राउजर पेज, सर्च पेज या बुक मार्क। तो आप सभी जानते हैं कि होम पेज। ये क्वेश्चन भी कई परीक्षाओं में कई बार पूछा जा चुका है, दोहराता रहता है बार बार आपको।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है आपसे? ये कह रहा है कि खोज क्षमता, ईमेल, समाचार, स्टॉक की कीमतें, मौसम संबंधी जानकारी, खेल और मनोरंजन जैसी सेवाएं प्रदान करती है। हॉस्टल, पोर्टल, आर्टिकल, न्यूज़पेपर। तो याद रखिए पोर्टल, बी ऑप्शन आपका। एक तरह से ये पोर्टल शब्द भी आप देखिए कि गेटवे शब्द का समानार्थी माना जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कंप्यूटर साइंस आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आपको मालूम ही होगा। छिहत्तर, निम्नलिखित संक्षेप में रूम में कौन सा सामान्य रूप से आवांछित जंक ईमेल का वर्णन करता है? क्रैम, ड्रम, जाम, स्पैम। तो याद रखिए स्पैम। स्पैम एक समाचार समूह या बुलेटिन बोर्ड के जंक ईमेल अथवा अप्रासंगिक पोस्टिंग को संदर्भित करता है, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सतहत्तर, एक जानबूझकर विघटनकारी सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के से कंप्यूटर तक फैलता है उसे क्या कहते हैं? Search engine, chat software, email या वायरस। तो आप सभी जानते हैं कि वायरस कहते हैं इसे। ये कंप्यूटर के लिए, सॉफ्टवेयर ग्राम प्रोग्राम के लिए काफ़ी एक तरह से क्या रहता है, हानिकारक भी रहता है। और आप लोग एंटीवायरस भी डलवाते होंगे इसके बचाव के लिए, आपसे सावधानी बरतने के लिए भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए एक आवश्यक घटक नहीं है? Video camera, display device, telephone, microphone. तो आप सभी जानते हैं कि टेलीफोन नहीं है इसमें, बाकी तीनों आपके जरूरी है। ये क्वेश्चन से भी कई बार आप देखिए कि एक तरह से पूछ लेता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्यासी, निम्नलिखित में से कौन साइबर अपराध की दो आवश्यक आवश्यक विशेषताएं हैं? निम्नलिखित में से कौन साइबर अपराध की दो आवश्यक विशेषताएं हैं? कार्यप्रणाली के रूप में कंप्यूटर प्रौद्योगिकी तथा पर्यावरण की अखंडता, भी कह रहा है अपराधी कंप्यूटर दक्षता तथा कंप्यूटर प्रौद्योगिकी की शिकार अनभिज्ञता, हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर, हैकर्स और क्रैकर्स। तो याद रखिए इसमें बी ऑप्शन बिल्कुल रहेगा। कई बार साइबर अपराध से प्रभावित शिकायत पर्याप्त कौशल की कमी और कंप्यूटर सिस्टम के संचालन के बारे में न जानने के कारण इस अपराध से अनजान होते हैं हम लोग। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न रिपोर्टों के अनुसार आपराधिक कंप्यूटर कौशल और पीड़ित की अनभिज्ञता तथा अथवा कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के संदर्भ में ज्ञान की कमी साइबर अपराध को बढ़ावा बढ़ाने का प्रमुख कारण है। अगर आप लोग जागरूक नहीं तो आप लोग इसमें फ्रॉड में फंस सकते हैं, कई बार शिकार हो सकते हैं। अगला है अस्सी, शब्द का आशा है कि एक ऐसा व्यक्ति जो बिना किसी प्राधिकरण के कंप्यूटर सिस्टम में सेंध लगाकर घुसता है, जाल साजी के उद्देश्यों के लिए जानबूझकर वेबसाइट को विकृत करता है। Bright hat, hackers, cracker, stacker. तो याद रखिए इसमें आप लोग लगाएंगे क्रैकर, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्रैकर उस व्यक्ति को एक तरह से के बारे में बताता है जो बिना आपकी अनुमति लेकर किसी कंप्यूटर सिस्टम में प्रवेश करता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यासी, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि जब किसी वेबसाइट के ग्राहक नकली नेटवर्क यातायात के बाढ़ के कारण इसे एक्सेस करने में असमर्थ होते हैं तो इसे निम्नलिखित में से किस प्रकार से जाना जाता है? इसे आप लोग वायरस या Trojan horse, cracking, denial of service stock. तो याद रखिए डिनाइल ऑफ सर्विस स्टॉक, ये कई बार आप लोग देखते होंगे कि डी डी ओ एस के सामने आ जाता है, सेवा से इनकार करना, volumetric distributed denial of service का हमला, इंटरनेट का एक आपूर्ति मुद्रा होता है। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने। देखिए अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के जो एक्ट थे, आप देखते हैं कि जो मानवाधिकार एक्ट थे, अब तो इन्हें सिलेबस से हटा दिया गया है, लेकिन क्वेश्चंस आपके आते रहेंगे। लेकिन जब तक ये सिलेबस का हिस्सा थे आप तक आप जानते थे कि अच्छी खासी संख्या में ऐसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते थे। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत किस धारा में आर्थिक बहिष्कार को परिभाषित किया गया? धारा दो खा, धारा दो खागा, धारा दो खाचा, धारा दो खाजा, बताइए। या फिर आपसे दो बी पूछ ले, दो बी सी, दो या फिर बी, या फिर आपका दो बी जी, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो याद रखिए इसमें धारा दो गा खा यानी कि बी सी, तो ये आप लोग जरूर याद रखिए, बी ऑप्शन लगाएंगे इसमें। इसके बारे में भी हमने पढ़ाया हुआ है, अगर आप लोग प्लेलिस्ट सूची देखेंगे तो आपको काफ़ी मटेरियल मिल जाएगा, बस वहाँ जाकर आप लोग देखिए। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की निम्नलिखित में से किस धारा में अग्रिम अग्रिम जमानत प्रतिबंधित है? धारा बाईस, बीस, अठारह या सोलह? तो अठारह है। देखिए, और ये काफ़ी चर्चा में भी रही थी, इसमें संशोधन किया जा रहा था जब, ठीक है, भाग अठारह में जो धारा इसकी चार सौ अड़तीस ना, उसी में इसकी बात की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति नियम उन्नीस सौ पंचानवे की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत वार्षिक रिपोर्ट के लिए एक सामग्री का उपबंध किया गया है? धारा में अठारह में, बीस में या बाईस में, चौबीस में? तो याद रखिए अठारह में किया गया है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम लोग बढ़े तो अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? ये कह रहा है कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार अधिनियम निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है, जादू टोना करने या डाई डाइन होने के अभिकथन पर अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के सदस्य को शारीरिक हानि पहुंचाएगा या मानसिक यंत्रणा दे, यंत्रणा देगा तो वह किस अवधि के कारावास से दंडित होगा?
मान लीजिए कि आप देखिए कि कोई व्यक्ति अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है और वो इस तरह के काम अनुसूचित जनजाति के सदस्य के साथ करता है तो उसे कौन सी कारावास या सजा मिलेगी? ठीक है, तो ये कह रहा है जिस अवधि छः माह से कम नहीं होगी और किंतु जो पाँच वर्ष तक की हो सकेगी और जुर्माने से के साथ। बी कह रहा है किसी अवधि छः माह से कम नहीं होगी और जुर्माने से जिसकी अवधि एक वर्ष की होगी और जुर्माने से जिसकी अवधि पाँच वर्ष की होगी जुर्माने से। तो याद रखिए इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, जिसकी अवधि छः माह से कम नहीं होगी और किंतु पाँच वर्ष से तक की होगी और जुर्माना भी लगेगा। तो आप लोग जरूर जागरूक रहा करिएगा, ठीक है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासी, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में कुल कितनी धाराएं हैं? अठारह, बाईस या तेईस या सत्ताईस? तो याद रखिए तेईस है। कितनी है? तेईस है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है सतासी, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत सामूहिक जुर्माना अधिरोपित करने की राज्य सरकार की शक्ति का उपबंध किया गया? दस में या दस का में या चौदह में, चौदह का में? बताइए। तो याद रखिए इसमें आपका दस का में व्यवस्था की गई है, दस का में व्यवस्था की गई है। इन पर मुझे लगता है विस्तार से बात करने की जरूरत नहीं, क्योंकि इनके बारे में एक क्लासें ली हुई है आपकी, समझ रहे हैं, तो इसलिए अब बताने का कोई फायदा भी नहीं है, टाइम बर्बाद जाएगा आपका। अगला है अठासी, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की निम्नलिखित में किस धारा के अंतर्गत सद्भावना पूर्वक की गई कार्रवाई के लिए संरक्षक संरक्षण का उपबंध किया गया है? सोलह का, पंद्रह का, सोलह का, चौदह का? बताइए। इसमें याद रखिए चौदह का में की गई है, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन आप लोग लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नवासी, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की निम्नलिखित में किस धारा के अंतर्गत कंपनियों द्वारा अपराध का उपबंध किया गया है? दस में, बारह में या चौदह में, सोलह में? तो याद रखिए इसमें चौदह में किया गया है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन का विस्तार संपूर्ण भारत में, जम्मू और कश्मीर राज्य को छोड़कर संपूर्ण भारत में, केंद्र शासित प्रदेश में या केवल जम्मू और कश्मीर राज्य में? तो याद रखिए पूरे भारत में होगा। और वैसे अब तो आप सभी जानते हैं कि तीन सौ सत्तर हटा दिया गया, तो अब तो जो भी कानून आएंगे वो पूरे भारत में लागू हो गए, किसी राज्य के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। पहले क्या होता था कि जम्मू कश्मीर कई मामले में छूट जाता था। तो नब्बे में आप लोग ए लगाएंगे। क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यानवे, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह अधिनियम तेईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को प्रवृत्त हुआ था। यह अधिनियम अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को प्रवृत्त हुआ था। यह अधिनियम तेईस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को प्रवृत्त हुआ। यह अधिनियम अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को प्रवृत्त हुआ। तो आप सभी जानते हैं कि इसमें आपका बी ऑप्शन होगा, अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को प्रवृत्त किया गया था एक तरह से, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बावन, क्या कह रहा है? कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पदेन सदस्य नहीं है? राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष, भारतीय विधि आयोग का अध्यक्ष, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष, राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष। तो याद रखिए इसमें भारतीय विधि आयोग का सदस्य नहीं होगा, बाकी तीनों होंगे। तो इसमें आप क्या लगाओगे? बी ऑप्शन, ठीक है, क्या लगाओगे? B option. अगला क्वेश्चन है तिरानवे, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों की पदावधि पद ग्रहण की तारीख से होती है। पाँच वर्ष तक या पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने, पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु प्राप्त करने, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने, या छः वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु प्राप्त करने। तो इसमें याद रखिए आप लोग बी होगा उस हिसाब से, लेकिन अब आप सभी जानते हैं कि इसमें संशोधन किया जा चुका है, अब तीन वर्ष और सत्तर साल कर दिया गया है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरानवे, भारतीय दंड संहिता की धारा 175, धारा 178, धारा एक सौ उन्यासी, धारा 180 और धारा 228 में वर्णित अपराध के संदर्भ में मानवाधिकार आयोग को समझा जाएगा। आपराधिक न्यायालय, सिविल न्यायालय, रेवेन्यू न्यायालय, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दीवानी न्यायालय, सिविल न्यायालय, ठीक है, क्या रहेगा? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पंचानवे, क्या कह रहा है? एक कह रहा है सशक्त बलों के सदस्यों द्वारा मानव अधिकारों अधिकारों के अतिक्रमण की शिकायत के बारे में आयोग स्वप्रेरणा से या किसी अर्जी की प्राप्ति से प्राप्ति पर जांच स्वयं जांच करेगा, जांच करने हेतु संबंधित पुलिस अधिकारियों को निर्देश कर सकेगा, केंद्रीय सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए केंद्र सरकार से रिपोर्ट मांग सकेगा ये, ठीक है, तो इसमें सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला है छियानवे, राज्य मानवाधिकार आयोग में सदस्यों के रूप में उच्च न्यायालय का कोई आसीन न्यायाधीश या कोई आसीन जिला न्यायाधीश किसके परामर्श के पश्चात नियुक्त किया जा सकेगा? राज्यपाल, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, भारतीय उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति। तो याद रखिए इसमें होगा आपका संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश करेगा इसकी नियुक्ति, ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है हमारे सामने संतानवे, राज्य आयोग के अध्यक्ष के पद पर हुई रिक्ति की दशा में किसी एक सदस्य को अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए प्राधिकृत करने की शक्ति किसे है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, राष्ट्रपति को, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को या राज्यपाल को? तो याद रखिए राज्यपाल साहब को होगी। आप जिस तरह से राष्ट्रपति केंद्र में देखते हैं ना, उसी तरह से एक तरह से आप कह सकते हैं कि राज्यपाल राज्यों में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अंठानवे, आयोग या राज्य आयोग का प्रत्येक सदस्य या मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत अधीन कृत्यों का प्रयोग करने के लिए आयोग या राज्य आयोग द्वारा नियुक्त या प्राधिकरण प्रत्येक अधिकारी समझा जाएगा। लोक अधिकारी, लोक सेवक या आयोग का अधिकारी या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए तो क्या माना जाएगा इसमें?
इसमें माना जाएगा लोक सेवक या सार्वजनिक कर्मचारी भी इसे आप लोग कह देते हैं। बी ऑप्शन आपका अंठानवे में बिल्कुल सही होगा, बी ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने निन्यानवे, राज्य आयोग द्वारा अपनी वार्षिक प्रतिवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत की जाती है? राज्यपाल, राज्य सरकार या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या भारत के मुख्य न्यायाधीश? बताइए। तो ये राज्य सरकार के सामने, बी ऑप्शन इसमें भी बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सौ, अंतिम क्वेश्चन, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम में सशक्त बल की परिभाषा निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? नौसेना, राज्य के सशक्त बल या थल सेना या वायुसेना? बताइए। तो इसमें आपका राज्य के सशक्त बल होंगे, ठीक है, नहीं है पूछ रहा है, बाकी तीनों होंगे आपके, आप सभी जानते हैं। तो इसमें आपका क्या रहेगा? बी ऑप्शन। तो ये था आपका mppsc prelims का 2018 का पहला पेपर, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं, जीएस पेपर। चलिए आप लोग एंजॉय करिए, कुछ कमी रह गई हो, कुछ और आप लोगों के सुझाव हो तो बताइए आप लोग। मिलते हैं हम लोग 2019 का प्रीलिम्स का जो आपका पेपर है उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे।